तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो से आप सभी के 12 से 15 नंबर पक्के होने वाले हैं। हाँ, आपने सही सुना। कारण पूछेंगे किस वजह से पक्के होने वाले हैं, चलिए सुनिए। जो भी बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, जिनको इस बार 2024, 25, 26, 27 या जब भी उनको पेपर देना है, तो उनके परीक्षा में हिंदी का जो पेपर होता है उसमें तुलसीदास जी से जुड़े दो से तीन प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो इस बार भी दो तीन प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो दो तीन प्रश्नों का मतलब होगा कि कम से कम आपके बारह से पंद्रह नंबर पक्के हो गए, ठीक है। तो इस बिहाफ पे मैं आपको बता रहा हूं कि इस वीडियो को कंप्लीट देख लेंगे तो आपको पूरे नंबर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट गारंटी, क्योंकि सिलेबस में तुलसीदास जी हैं और ये बहुत ही पॉपुलर कवि हैं, आप सभी को मालूम है। इनसे जुड़े क्वेश्चन आएंगे, इनसे जुड़े कई सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सबसे पहले इनका हम जीवन परिचय जानेंगे, फिर इनसे जुड़े कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वो बताएंगे। तो कुल मिला के आप वीडियो को पूरा देखते रहिएगा बस, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। और ये वीडियो जो है बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है, जिनका सब्जेक्ट हिंदी काव्य है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में जीवन परिचय जानेंगे गोस्वामी तुलसीदास जी का। तो ध्यानपूर्वक सुनेंगे कि लोकनायक या फिर आप लोग कह सकते हैं महाकवि गोस्वामी तुलसीदास भारत के ही नहीं संपूर्ण मानवता तथा संसार के कवि हैं, बहुत ही प्रमुख कवि हैं। उनके जन्म से संबंधित प्रमाणिक सामग्री अभी तक प्राप्त नहीं हो चुकी है। मतलब कि अभी तक कोई ऐसा विद्वान नहीं है या फिर कोई ऐसा लेखक नहीं है जो इनके जन्म को स्पष्ट बता सका हो कि इनका जन्म यहीं पर इस सन में हुआ था। बहुत सारे अलग अलग विद्वान, बहुत सारे अलग अलग लेखकों के अलग अलग मतभेद हैं, ठीक है। तो वो इस वीडियो में आप जानिएगा, ठीक है। लिखा है यहाँ पर उनके जन्म से संबंधित प्रमाणिक, यानी कि कोई कोई सर्टिफ मतलब कि जिसको बोलते हैं सर्टिफिकेट मिल जाता तो हाँ भाई कंफर्म है कि हम पास हुए हैं, ठीक है। इसी तरह प्रमाणिक नहीं है, प्रमाण नहीं है कोई कि इनका जन्म यहीं पर हुआ था। आ, वही बात वहाँ पर बताई गई है। और इनका जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी स्वीकार किया गया, लेकिन ज़्यादातर जो विद्वान हैं, लेखक हैं, उन्होंने स्वीकारा है कि इनका पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। ऐसे ही लिखेंगे आप। तुलसीदास जी के जन्म और जन्म स्थान के संबंध को लेकर सभी विद्वानों में पर्याप्त मतभेद हैं और इनके जन्म के संबंध में एक दोहा प्रचलित है जो आप लोग सुनिए, ध्यान से सुनेंगे। पंद्रह सौ चौवन बसे कालिंदी के तीर, श्रवण शुक्ला सप्तमी तुलसी धरे शरीर, ठीक है। तो इस प्रकार आप ये पंक्ति या फिर ये जो दोहा है ये प्रस्तुत कर सकते हैं, लेकिन आप इसी प्रकार लिखेंगे कि इनके जो जन्म के हैं बहुत सारे अलग-अलग मतभेद हैं, कोई प्रमाणिकता नहीं मिली है, लेकिन ज़्यादातर जो विद्वानों का और लेखकों का मत है कि इनका जो जन्म है वो पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ है। और लिख देंगे कि इनके जन्म के संबंध में एक दोहा प्रस्तुत है, प्रचलित है, लोग जानते हैं, तो आप यही दोहा लिख देंगे, ठीक है, ओके। उसके बाद तुलसीदास जी का जन्म बांदा जिले के राजापुर गांव में माना जाता है। कुछ लोग मतलब कुछ विद्वान बांदा जिले के राजापुर में मानते हैं और कुछ विद्वान इनका जन्म जो स्थान है वो एटा जिले के सोरो नामक एक स्थान है वहाँ मानते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, कहा गया है कि तुलसीदास जी सरयू परेण ब्रह्म ब्राह्मण थे। इनके पिता का नाम आत्मा आत्माराम दुबे एवं माता का नाम हुलसी था। ये तो कन्फर्म है, ठीक है, ये तो कन्फर्म है कि वो सरयू पारीण ब्राह्मण थे और उनके पिता का नाम आत्मा दुबे और माता का नाम हुलसी था। कहा जाता है कि अभियुक्त मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें बाल्य काल में ही त्याग दिया था। मतलब कि ऐसा नक्षत्र, मतलब कि आप लोग जिसको बोलते हैं कि शुभ टाइम पे नहीं पैदा हुए थे, अशुभ टाइम पर पैदा हुए थे, ठीक है, इस वजह से बचपन में ही इनके माता पिता ने इनका त्याग कर दिया था। इनका बचपन अनेक कष्टों के साथ बीता। बहुत भाई बच्चा जब पैदा होता तो आप लोग समझ सकते हैं कि जब तक वो मैच्योर नहीं हो जाता, जब तक अपने पैरों पे खड़ा ना हो जाए, तब तक अगर उसको छोड़ देंगे ना तो बहुत सारे उसके जीवन में प्रॉब्लम आएंगे, ठीक है। तो सेम टू सेम कुछ ऐसे ही तुलसीदास जी के साथ हुआ। उनके बचपन में उनको माता पिता ने परित्याग कर परित्याग कर दिया, जिससे उनका जो बचपन है वो बहुत ही कष्ट से बीता, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे कि इनका पालन पोषण प्रसिद्ध संत नरहरि दास ने किया। इनका जो पालन पोषण है, भाई बचपन में अगर बच्चा रहेगा तो सोचिए उसका अगर कोई खाने को नहीं देगा तो खाएगा नहीं, खा नहीं पाएगा, उसको कुछ बोला कोई बोलेगा नहीं तो वो कुछ भी कर कर देगा, गलत कर देगा। तो इनका जो पालन पोषण है वो प्रमुख और बहुत ही प्रसिद्ध संत नरहरि दास जी हैं, इन्होंने किया। इन्हें ज्ञान एवं भक्ति की शिक्षा प्रदान की। किसने? इनके जिनको जिन्होंने इनका पालन पोषण किया था, संत नरहरि दास जी ने इनका जो ज्ञान है वो भक्ति की ओर लगाया, ठीक, ज्ञान भक्ति की ओर इनको उस प्रकार की शिक्षा दी कि ज्ञान की ओर बढ़े और भक्ति की ओर बढ़े। और इनका विवाह पंडित दीन बंधु पाठक की पुत्री रत्नावली से हुआ था। बाद में जब ये मैच्योर हो गए, शादी करने के योग्य हो गए, तो इनकी जो शादी है वो दीन बंधु पाठक की पुत्री जिनका नाम था रत्नावली, उन्हीं से हुआ था। इन्हें अपनी पत्नी से अत्यधिक प्रेम था। देखिए ये तो आज की बात हो गई, तब भी बहुत अधिक प्रेम था तुलसीदास जी को। और अब भी आप लोग जानते हैं कि समझ जाइए, क्या बताने एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। और अत्यधिक प्रेम करते थे और उनके सौंदर्य यानी कि उनकी सुंदरता रूप के प्रति अत्यंत आसक्त थे, मतलब कि वो कुछ ज़्यादा ही सुंदर थी, इसलिए वो उनके ऊपर अट्रैक्ट मतलब अट्रैक्शन ज़्यादा था, ठीक है। उनके सौंदर्य के दीवाने थे, सुंदरता के दीवाने थे, ठीक है। एक एक बार इनकी पत्नी बिना बताए मैके चली गई, मतलब कि जब तुलसीदास जी घर पे अनुपस्थिति थी इनकी, यानी कि घर पर नहीं थे, तब इनकी पत्नी मायके चली गई, अपने घर चली गई, ठीक है। तब ये भी, ये ध्यान से सुनेंगे, जब ये चले गए तो ये घर जब वापस आए तो अपनी पत्नी को ना पाकर, जब इनकी पत्नी इनको नहीं मिली, तब ये अर्धरात्रि में आधी तूफान का समान सामना करते हुए उनके पीछे पीछे ससुराल जा पहुँचे। मतलब कि ये बाहर गए थे, उनकी पत्नी से बताए बिना मैके चली गई, ठीक है। और जब ये घर वापस आए तो पता चला कि इनकी जो वाइफ है यानी पत्नी है वो घर पे नहीं है। तो इनको संदेह लगा कि वहीं पर गई होंगी या फिर किसी ने बताया होगा। तो क्या किया इन्होंने, कुछ टाइम बाद जब ये वापस आए तो पीछे पीछे ये अपने ससुराल पहुंच गए। तो इस पर इनकी पत्नी ने उन पत्नी ने उनकी भर्त्सना करते हुए कहा, मतलब कि गुस्सा में कहा, भाई जब कोई पत्नी गई है, वाइफ गई है अपने घर, तो अगर पीछे पीछे आप भी आ जाएंगे, ठीक है, वो भी आंधी तूफान की तरह, तो ये बात मतलब कि जब यहाँ पर पहुँच गए तो इनकी पत्नी ने जब इनको देखा तो उन्होंने बहुत ही गलत तरीके से इनको बोला और साथ साथ में इनको गलत नज़र से, मतलब कि एक तरीके से बोलते बोला कि जो पंक्ति इन्होंने कही है, गुस्से में कही है कि लाज नाई आपको दौरे वायो साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहूँ मैं नाथ। मतलब कि आपको लाज नहीं आई, आप पीछे पीछे हमारे साथ दौड़ते चले आए, ठीक है। तो ये और धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहूँ मैं नाथ, मतलब इन्होंने कहा कि ऐसे प्रेम को धिक्कार है जिससे आपको बर्दाश्त ही नहीं हो पाया और हमारे पीछे पीछे चले आए, ठीक है। और पत्नी ने इनको फटकार लगाई। पत्नी की इस फटकार ने तुलसीदास को सांसारिक मोह माया से विरक्त कर दिया। जब उन्होंने इस पंक्ति इस पंक्ति के माध्यम से, इस दोहा के माध्यम से इनको फटकार लगाई, डांटा, तब तुलसीदास आ, मतलब पूरी तरह इनको ये बात लग गई, ठीक है। ये बात जब इनको लग गई तो वो जितने भी सांसारिक की मोह माया, रुपया पैसा, प्रेम मोहब्बत सब थी, उसको छोड़ के यानी कि विरक्त कर दिया। और उनके हृदय में बस एक ही चीज़ आई, श्री राम के प्रति भाव इनके अंदर जागृत हो गया, ठीक है। तुलसीदास जी के अनेक तीर्थ अनेक तीर्थ स्थानों पे गए हैं, उन्होंने वहाँ पर भ्रमण किया और ये राम के अनन्य भक्त बन गए। मतलब भगवान श्री राम के भक्ति में इतना लीन हो गए कि बस वो सिर्फ और सिर्फ इनको हर चीज़ जो है वो भगवान में ही दिखती थी, वो भगवान पे ही पूरी तरह डिपेंड हो गए, ठीक है। इनकी भक्ति दास्य भाव की थी, ध्यान रखेंगे, इनकी जो भक्ति थी वो भक्ति दास्य भाव की थी। और उन्नीस सॉरी हाँ पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य रामचरित मानस की रचना की। ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ चौहत्तर में रामचरित की मानस की रचना की गई थी तुलसीदास जी के द्वारा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तथा मानव जीवन के सभी उच्चादर्शों का समावेश करके इन्होंने राम को मर्यादा पुरुषोत्तम राम बना दिया। इन्होंने तुलसीदास जी ने ही राम को मर्यादा पुरुषोत्तम बना दिया था। और 1623 में ईस्वी में काशी में इनका निधन हो गया, यानी कि 1623 का सन था और उसी समय काशी बनारस, जिसको आप लोग बोलते हैं वाराणसी, वहीं पर इनका देहावसान यानी निधन हो गया। तुलसीदास को अब तुलसीदास को हम हिंदू कवि और संत के रूप में जानते हैं और उन्होंने भारत के सबसे बड़े महाकाव्य रामचरितमानस और हनुमान चालीसा की रचना की, ठीक है, जो कि आज आप लोग पढ़ते हैं, सुनते हैं, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर हैं, सबसे बड़े महाकाव्य है रामचरित और हनुमान चालीसा, जो कि तुलसीदास जी द्वारा रचित है। तो इस आ, कुल मिला के जिनका जीवन परिचय से यही निकलता है, जो मेन आप लोग कह सकते हैं कि भाव है, जो इसका मेन फैक्ट है इस पूरे के पूरे जीवन परिचय का, वो यही निकलता है कि आप चाहे जिससे जितना प्रेम करिए, अगर किसी वजह से आपसे गलती हो गई और आपने किसी कारणवश कोई बहुत सारे क्या लोग क्या करते हैं कि जब ऐसे सिचुएशन आ जाते हैं कि कोई उनकी गर्लफ्रेंड या फिर उनकी वाइफ कुछ उनको गलत बोल देती है तो वो क्या करते हैं, एक तो, तो उनको दो ऑप्शन देखेंगे, अपने आप को ख़त्म कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, कहीं पर कट जाते हैं, कहीं फांसी लगा लेते हैं, कहीं पर जहर खा लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे लोग आज के जो कलयुग क्या है ये ऐसा ही चल रहा है, किसी वजह से अगर उनमें लड़ाई हो गई जी एफ वी एफ में या फिर वाइफ और हस्बैंड में, लेकिन उस समय तुलसीदास जी ने कोई ऐसा गलत कदम नहीं उठाया और वो सिर्फ और सिर्फ भक्ति में लीन हो गए, ठीक है। तो इससे भाव ये निकलता है कि चाहे कुछ भी हो, आप अपने आप को ख़त्म नहीं करेंगे, अपना जीवन का दूसरा रास्ता निकालेंगे जिससे अपना जीवन व्यतीत कर सके। ऐसा कोई ये, ये कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, कोई ये इसका हल नहीं है कि आप अपनी आत्महत्या कर लें, ठीक है। तो कुल मिला के आप ऐसे ही लिखेंगे। कुछ प्रमुख प्रश्न हैं जो तुलसीदास जी से जुड़े क्वेश्चन आ सकते हैं, जिनको मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला प्रश्न है कि तुलसी के पारिवारिक सदस्यों का नामोल्लेख कीजिए, यानी कि परिवार में कौन-कौन थे तुलसीदास जी के। तो पिता आत्माराम दुबे थे, पत्नी माता हुलसी देवी थी, गुरु नरिहर दास जी थे और पत्नी का नाम रत्नावली था, ध्यान रखेंगे। तुलसीदास के प्रमाणिक ग्रंथों का नाम लिखिए जो जिनको प्रमाणिकता मिली है, उनमें से बारह मानी जाती है, जिनमें नाम कुछ इस प्रकार ध्यान सुनेंगे। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि तुलसीदास जी की छः प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए, चार प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए, ठीक है। तो वहाँ पर आप लिख देंगे दोहावली, कवितावली, गीतावली, रामाज्ञा, प्रश्नावली, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, रामलला, रामलाल नहछु, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, भैरवे रामायण, वैराग्य संदीपनी तथा श्री कृष्ण गीतावली। तो ये कुछ इनकी बारह प्रमाणिक रचना है, लेकिन बारह कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, चार या छः आता है बस, ये छः प्रमुख या फिर चार प्रमुख रचनाएं लिखेंगे, ठीक है, ऐसे लिखेंगे क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि तुलसी के ब्रज भाषा में रचित काव्य ग्रंथों का नाम लिखिए। तो जो ब्रज भाषा में रचित इन्होंने तुलसीदास जी से रचनाएं लिखी उसमें से कवितावली है, ठीक है, कवितावली है और कृष्ण गीतावली है, विनय पत्रिका है, दोहावली है, गीतावली, ठीक है, ये ब्रज भाषा में लिखित है तुलसीदास जी द्वारा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि रामचरितमानस के सातों खंडों जो कांड हैं रामचरितमानस में, उनके क्रमबद्ध यानी कि जो शुरुआत से क्रमबद्ध मतलब सीरियल वाइज कौन कौन से कांड है उनके नाम लिखना है। तो आप सभी को मालूम कि रामचरित में, रामचरितमानस में कुल सात कांड है, तो उसमें से पहला कांड है बाल कांड, दूसरा अयोध्या कांड, तीसरा अरण्य कांड और दूसरा हाँ पहला बाल कांड, दूसरा अयोध्या कांड, तीसरा अरण्य कांड और चौथा है किष्किंधा कांड और पांचवा है सुंदर कांड और छठा है लंका कांड और सातवां है उत्तरकांड। ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि रामचरितमानस का रचना वर्ष बताइए, किस वर्ष रामचरित रचना रची गई थी। तो रामचरितमानस की जो रचना है, संवत की बात करें तो सोलह सौ इकतीस में की गई थी, अगर सन की बात करें तो पंद्रह सौ चौहत्तर में शुरू की गई, ठीक है, रामचरितमानस की रचना, रचना वर्ष यही है उन्नीस सौ चौहत्तर।
अगला कि रीतकालीन किस कवि ने कवि तुलसी को, सॉरी, रीतकालीन किस कवि ने कवि तुलसी और गंग को सुकवियों का सरदार कहा है? तो ये बात भिखारी दास जी के द्वारा कही गई, ये भी प्रमुख लेखक और कवि हैं। अगला है कि कविता करके तुलसी ना लफे, कविता लफी ना तुलसी की कला, ये काव्य पंक्ति तुलसी के किस विषय से या फिर किस विषय में किस आधुनिक कवि ने कही है? तो ये बात प्रमुख कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय, जिनको हरिऔध उपाधि दी गई है, ठीक है, इन्होंने ही बात कही है कि कविता करके तुलसी ना लफे, कविता लफी प तुलसी की कला। तो ये पंक्ति जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय ने कही है। अगला प्रश्न है कि गोसाई चरित और तुलसी चरित नामक चरित काव्यों के रचयिता का नामोल्लेख कीजिए। तो गोसाई चरित के रचयिता बेनी माधव दास तथा तुलसी चरित के रचयिता महात्मा रघुवर दास जी हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न भी है। अगला रामचरित मानस के प्रथम टीकाकार कौन हैं, उनका नाम लिखेंगे। तो प्रमुख टीकाकार हैं रामचरितमानस के प्रथम टीकाकार हैं बाबा रामचरण दास जी, ठीक है। तो इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं और ऐसे ही जीवन परिचय आएगा, अगर जीवन परिचय आता लिख देंगे। मतलब कुल मिला के तुलसीदास जी से जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में दो तीन आएंगे आएंगे, एक तो गारंटी है वो फंसेगा। तुलसीदास जी की काव्य रचनाओं की विशेषताएं बताइए, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तुलसीदास जी की काव्य रचनाएं हैं उनका उल्लेख कीजिए, नाम लिखिए, ऐसा भी प्रश्न आ सकते हैं। तो आप इसी प्रकार लिख देंगे, पूरे नंबर मिलेंगे। और आई होप आपको पूरी तरह वीडियो समझ में आ गई होगी। ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेली व्हाट्सएप पे मिल जाएगी और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।